Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात करें हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स पिनेकल और Frontier IAS पर। आज की तारीख है 12 अक्टूबर 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि नई दिल्ली में फिट इंडिया फ्रीडम रन 3.0 किसने लॉन्च किया? करेक्ट आंसर था किरेन रिजिजू और अनुराग ठाकुर। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि साहित्य में नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? इसका करेक्ट आंसर था एनी एडनॉक्स। स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है तो पीएम नरेंद्र मोदी ने मोधेरा को भारत का पहला 24/7 सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया। गांव किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर है गुजरात। डिटेल्स देख लो। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के मेहसाणा जिले में मोधेरा को भारत का पहला 24/7 सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया। उन्होंने यह भी कहा कि पहले मोधेरा केवल सूर्य मंदिर के लिए प्रसिद्ध था, लेकिन अब इसे सौर ऊर्जा से चलने वाले गांव के रूप में भी जाना जाएगा। उन्होंने मोधेरा में मोधेश्वरी देवी मंदिर में प्रार्थना की और प्रतिष्ठित मोधेरा सूर्य मंदिर में अद्भुत थ्री डी प्रोजेक्शन मैपिंग और heritage light and sound show देखा। मोधेरा को भारत का पहला 24/7 ऊर्जा से चलने वाला गांव बनाने के लिए एक ground mounted solar power plant और सरकारी और आवासीय भवनों पर 1300 से अधिक रूफटॉप सोलर सिस्टम लगाए गए हैं। आपको यहाँ ध्यान रखना है कि यहाँ पर तीन नाम लिए गए हैं। सबसे पहले गुजरात, उसके बाद मेहसाणा जिला और लास्टली गांव का नाम है मोधेरा। तो क्वेश्चन किसी भी एंगल से पूछा जा सकता है, इसलिए तीनों नाम ध्यान रखना। बात करें यहाँ पर गुजरात की, तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है रानी की वाव, Champaner Pavagadh archaeological park. National parks में आता है Gir national park, black buck national park, marine national park. Gujarat की कैपिटल है गांधीनगर, गवर्नर है Acharya Devvrat, chief minister Bhupendra Patel. Next question देखो, भारतीय विदेश सेवा दिवस that is Indian foreign service day कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर है 9 अक्टूबर। डिटेल्स देख लो।
तो 9 अक्टूबर को भारतीय विदेश सेवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। 9 अक्टूबर 1946 को भारत सरकार ने विदेशों में भारत के राजनयिक, काउंसलर और वाणिज्यिक प्रतिनिधित्व के लिए भारतीय विदेश सेवा की स्थापना की। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने आईएफएस दिवस 2022 पर विदेश सेवा के सदस्यों को बधाई देते हुए कहा कि भारतीय विदेश सेवा आईएफएस आने वाले वर्षों में ताकत से बढ़ती जाएगी और विश्व स्तर पर भारत के हितों को आगे बढ़ाने में मदद करेगी। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो भारतीय वायुसेना दिवस हर साल 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस साल भारतीय वायुसेना अपनी 90th वर्षगांठ मना रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस देश में नए भारतीय उच्चायुक्त चांसलरी का उद्घाटन किया गया है? करेक्ट आंसर है न्यूजीलैंड। डिटेल्स देख लो। तो विदेश मंत्री एस जयशंकर ने वेलिंगटन में नए भारतीय उच्चायुक्त चांसलरी का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि एक दूसरे की ताकत के साथ खेलना भारत और न्यूजीलैंड के बीच महत्वपूर्ण संबंधों को बढ़ाने का अधिक समझदार तरीका है। एस जयशंकर, जो विदेश मंत्री के रूप में अपनी पहली न्यूजीलैंड की यात्रा पर हैं, ने यह भी कहा कि दोनों देशों के बीच संबंध एक अद्यतन के कारण यानी ड्यू फॉर एन अपडेट और ताजा करने के कारण यानी ड्यू फॉर रिफ्रेश है। बात करें यहाँ पर न्यूजीलैंड की तो इसकी कैपिटल है वेलिंगटन, करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर, पीएम है जैसिंडा अर्डेन। नेक्स्ट देखो, किस मंत्रालय ने देश भर में पीएम राष्ट्रीय शिशुता मेलों का आयोजन किया? करेक्ट आंसर है कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय। डिटेल्स देख लो। तो करियर के अवसरों और व्यवहारिक प्रशिक्षण को बढ़ावा देने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कौशल भारत मिशन के एक हिस्से के रूप में कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने 10 अक्टूबर को देश भर में 280 स्थानों पर प्रधानमंत्री राष्ट्रीय शिशुता मेलों पीएमएनएम का आयोजन किया। स्थानीय युवाओं को शिशुता प्रशिक्षण के माध्यम से अपने करियर को आकार देने का अवसर प्रदान करने के लिए कई स्थानीय व्यवसायों को मेले का हिस्सा बनने के लिए आमंत्रित किया गया है। भारत के युवाओं की रोजगार क्षमता बढ़ाने के लिए प्रत्येक माह के दूसरे सोमवार को शिशुता मेलों का आयोजन किया जाता है। कार्यक्रमों के पूरा होने के बाद प्रशिक्षण प्रदान करने वाली कंपनी छात्र को कर्मचारी के रूप में नियुक्त कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, गरुड़ एरोस्पेस द्वारा निर्मित भारत में निर्मित ड्रोन द्रोणी किसने लॉन्च किया? करेक्ट आंसर है एम एस धोनी। डिटेल्स देख लो। तो एक make in India camera drone Droni उन्नत सुविधाओं के साथ है और इसे भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी द्वारा लॉन्च किया गया था। ड्रोन का निर्माण गरुड़ एरोस्पेस द्वारा किया गया है और उत्पाद 2022 के अंत तक टकराएगा। द्रोणी ड्रोन स्वदेशी है और इसका इस्तेमाल विभिन्न निगरानी उद्देश्यों के लिए किया जा सकता है।
एम एस धोनी गरुड़ एरोस्पेस के ब्रांड एम्बेसडर हैं, एक कंपनी जिसने कृषि कीटनाशक छिड़काव, सौर पैनल सफाई, औद्योगिक पाइपलाइन निरीक्षण, मानचित्रण, सर्वेक्षण, सार्वजनिक घोषणाओं और वितरण सेवाओं के लिए ड्रोन समाधान पेश करने का प्रयास किया है। यह कार्यक्रम चेन्नई में आयोजित किया गया था। अब ये सेम क्वेश्चन आपसे दूसरे फॉर्मेट में पूछा जा सकता है कि ड्रोन द्रोणी को किस कंपनी ने मैन्युफैक्चर किया है। इन दैट केस आपका आंसर होगा गरुड़ एरोस्पेस। यहाँ तस्वीर में देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कुआलालंपुर में आईएसबीएफ विश्व बिलियर्ड चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक किसने जीता? करेक्ट आंसर है पंकज आडवाणी। डिटेल्स देख लो। तो बिलियर्ड्स में भारत के प्रमुख क्यूइस्ट पंकज आडवाणी ने शनिवार को कुआलालंपुर में 2022 आईबीएसएफ विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप जीतकर विश्व मंच पर अपना 25वां स्वर्ण पदक जीता। यहाँ पर क्यूइस्ट का मतलब है वो प्लेयर जो स्नूकर, पूल या बिलियर्ड जैसी गेम खेलता है। उन्होंने हम वतन सौरभ कोठारी को एक तरफा फाइनल में 4-0 से हराकर लगातार पांचवी बार खिताब अपने नाम किया। आडवाणी का आखिरी विश्व खिताब 12 महीने पहले कतर में आया था, जहां उन्होंने आईबीएसएफ सिक्स रेड स्नूकर विश्व कप जीता था। 25 विश्व खिताबों के साथ आडवाणी ने सभी खेलों में विश्व चैंपियनशिप में सबसे अधिक स्वर्ण पदक जीतने वाले भारत के रूप में अपने रिकॉर्ड तोड़कर सफलता का विस्तार किया है। यहाँ उन्हें तस्वीर में देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने सूर्य के रहस्यों को जानने के लिए कुआफू एक उपग्रह लॉन्च किया है? करेक्ट आंसर है चीन। डिटेल्स देख लो। तो चीन ने अपने निर्माणाधीन अंतरिक्ष स्टेशन को सफलतापूर्वक एकीकृत करने और अपने चंद्र मिशन के अगले चरण को मंजूरी देने के बाद एक नया उपग्रह लॉन्च किया है जो सूर्य को देखेगा और उसके रहस्यों को उजागर करेगा। एडवांस्ड स्पेस आधारित सोलर ऑब्जर्वेटरी ASOS को लॉन्ग मार्च 2D रॉकेट पर लॉन्च किया गया था। उपग्रह कुआफू वन के अब कक्षा में स्थापित होने के साथ छह महीने का लंबा कमीशन चरण शुरू होगा। उपग्रह को ग्रह से लगभग 720 किलोमीटर की कक्षा में स्थापित किया गया है। अंतरिक्ष यान सौर चुंबकीय क्षेत्र और दो प्रमुख विस्फोट घटनाओं, कोरोनल मास इजेक्शन और सोलर फ्लेयर्स के बीच कार्य कारण की जांच करेगा। बात करें यहाँ पर the People's Republic of China की, तो इसकी कैपिटल है बीजिंग, करेंसी है रेनमिनबी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत सरकार ने किस सशस्त्र बल के लिए एक नई हथियार प्रणाली शाखा के निर्माण को मंजूरी दी है? करेक्ट आंसर है भारतीय वायु सेना।
डिटेल्स देख लो। तो भारत सरकार ने भारतीय वायुसेना में एक नई हथियार प्रणाली शाखा के निर्माण को मंजूरी दे दी है, जिसकी घोषणा वायुसेना प्रमुख air marshal V R Chaudhari ने नब्बेवें भारतीय वायुसेना दिवस के अवसर पर की थी। नवीनतम शाखा भारतीय वायुसेना की युद्ध लड़ने की क्षमता को बढ़ाएगी। एक हथियार प्रणाली शाखा का निर्माण भी एक इकाई के तहत सभी हथियार प्रणाली ऑपरेटरों के एकीकरण की आवश्यकता होगी। चंडीगढ़ के वायुसेना स्टेशन पर आयोजित वायुसेना दिवस परेड में आईएएफ कर्मियों के लिए लड़ाकू वर्दी का एक नया पैटर्न भी लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? करेक्ट आंसर है उपरोक्त सभी, यानी Ben S Bernanke, Douglas W Diamond और फिलिप एच डाइबविग। डिटेल्स देख लो। तो अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार 2022 बैंकों और वित्तीय संकटों पर शोध के लिए Ben S Bernanke, Douglas W Diamond और फिलिप एच डाइबविग को प्रदान किया गया है। उन्हें विशेष रूप से वित्तीय संकट के दौरान अर्थव्यवस्था में बैंकों की भूमिका की समझ में उल्लेखनीय सुधार के लिए सम्मानित किया गया है। उनके शोध में एक महत्वपूर्ण खोज यह है कि बैंक के पतन से बचना क्यों महत्वपूर्ण है। यह तस्वीर में देख लीजिए। लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन के लिए। विश्व डाक दिवस यानी वर्ल्ड पोस्ट डे कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर है 9 अक्टूबर। डिटेल्स देख लो। तो हर साल 9 अक्टूबर को दुनिया भर के लोग यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन यूपीयू की स्थापना और रोज़मर्रा के संचार के क्रांतिकारी रूप के पत्रों की शुरुआत का जश्न मनाते हैं। ईमेल के आविष्कार से पहले पत्र हाथ से लिखे जाते थे और डाक सेवाओं के माध्यम से भेजे जाते थे। अब भी डाक सेवाएँ पैकेज की डिलीवरी में एक बड़ी भूमिका निभाती है। 2022 के लिए इस दिवस की थीम है पोस्ट फॉर अ प्लैनेट, जो उन कई तरीकों का सम्मान करता है जिनमें डाक सेवाएँ लगातार हमारे दरवाजे तक मेल पहुँचाने के लिए स्वच्छ, हरी तरीके खोज रही है। यहाँ पर एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन की बात करें तो दुनिया भर में मानसिक स्वास्थ्य समस्याओं के बारे में वैश्विक जागरूकता बढ़ाने के लिए 10 अक्टूबर को विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष के लिए विषय है मानसिक स्वास्थ्य और सभी के कल्याण को वैश्विक प्राथमिकता बनाना, यानी make mental health and wellbeing for all a global priority. Quickly बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो गुजरात के मोधेरा विलेज को इंडिया का पहला 24/7 सोलर पावर्ड विलेज घोषित किया गया है। इंडियन फॉरेन सर्विस डे 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। नए इंडियन हाई कमीशन चांसरी को न्यूजीलैंड में इनॉग्रेट किया गया। पीएम नेशनल अप्रेंटिसशिप मेला ministry of skill development and entrepreneurship ने ऑर्गेनाइज किया। मेड इन इंडिया ड्रोन द्रोनी को एम एस धोनी ने लॉन्च किया। आईबीएसएफ वर्ल्ड बिलियर्ड्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासिल किया पंकज अडवाणी ने।
सन के सीक्रेट्स को अनरेवल करने के लिए कुआफो वन सैटेलाइट चाइना ने लॉन्च किया। भारत सरकार ने इंडियन एयरफोर्स के लिए न्यू वेपन सिस्टम ब्रांच को अप्रूव किया। इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज 2022 जीता है Ben S Bernanke, Douglas W Diamond और फिलिप एच डाइविग ने। और वर्ल्ड पोस्ट डे 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, ऑनलाइन जुए का निषेध और ऑनलाइन गेम का नियमन अध्यादेश 2022 किस राज्य में लागू हुआ? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, वयोवृद्ध राजनीतिज्ञ मुलायम सिंह यादव का निधन हो गया, उन्होंने कितनी बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see you in my next session.